Hello everyone, once again welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा है कि मैंने ये सारे प्लांट्स से फ्री में शॉपिंग किया है, तो मेरी तरह आप भी फ्री में इन प्लांटों की शॉपिंग कर सकते हैं, वो भी अपने गार्डन से। यहाँ पर 35 प्लस प्लांट्स होंगे और कुछ प्लांट्स बहुत ही महंगे हैं। तो ये सारे प्लांट्स की शॉपिंग मैंने अपने गार्डन के प्लांट्स की कटिंग से की है। कुछ मैंने अपने गार्डन के प्लांट्स की कटिंग की है, कुछ आसपास मुझे मिल गए, कुछ नर्सरी से मांग के लेके आई, कहीं आते जाते कोई प्लांट दिखे तो उनकी कटिंग से मैंने ग्रो किया। तो इस तरीके से आप भी अपने घर में इन प्लांटों की कटिंग फ्री में तैयार कर सकते हो। वीडियो में शेयर करूंगी इन प्लांटों के नेम और नर्सरी में ये प्लांट कितने प्राइस के मिलते हैं और इसे मैंने कैसे ग्रो किया है। कुछ सीक्रेट टिप्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिससे मेरे जैसे ये सारे प्लांट्स आपके पास भी फ्री में हो। ये सारे प्लांट्स जो मैंने ग्रो किया है फ्रेंड्स, वन वीक से लेके थ्री वीक तक है। वन मंथ में कोई भी प्लांट ग्रो नहीं हुआ, बहुत ही तेज़ी से ग्रो होने वाले ये सारे प्लांट्स हैं। तो सबसे पहले नंबर पे जो है ये रियो है, बहुत ही सुंदर एक ऑर्नामेंटल प्लांट है। इंडोर आउटडोर दोनों साइड हम इस प्लांट को रख सकते हैं। और नर्सरी में ये प्लांट कम से कम हमें फोर्टी रुपीज़ का मिलता है और इनके रूट्स आप देख सकते हैं बाहर की तरफ निकले हुए हैं। तो नर्सरी से ऐसे कुछ पॉलीथीन में लेके आती हूँ और इसी में कटिंग को लगा के ग्रो करती हूँ ज़्यादातर, और कुछ डिस्पोजल और ख़राब पड़े डब्बों में भी करती हूँ। और नेक्स्ट जो प्लांट है ये एस्पेरेगस है, हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत सुंदर प्लांट है ये, और इसकी ग्रीन हर टाइम ऐसी ही रहती है। और ये प्लांट जो है फ्रेंड्स हमें नर्सरी में फिफ्टी रुपीज़ का मिलता है और मैंने दो प्लांट तैयार किया है एक ही प्लांट से। इनको हम कैसे ग्रो कर सकते हैं, देखिए इनके छोटे छोटे से ऐसे बल्ब्स होते हैं लहसुन की दाना की तरह, तो इनको डिवाइड करके हम आराम से इनको ग्रो कर सकते हैं। और ये जितने भी प्लांट मैंने ग्रो किया है ज़्यादातर मैंने नॉर्मल गार्डन सॉइल में किया है। और नेक्स्ट जो खूबसूरत सा प्लांट है फ्रेंड्स, ये मुझे बहुत ही प्यारा लगता है और नर्सरी में ये प्लांट हमें फिफ्टी रुपीज़ का मिलता है। इसे अकालेफा विलोकेसिया कहते हैं। ये एक ऑर्नामेंटल प्लांट है और मैं नर्सरी से इसका छोटा सा एक कटिंग लेके आई थी, अभी टू वीक ही हो रहे हैं। और छोटे सी कटिंग की आप ग्रोथ खुद देख सकते हैं फ्रेंड्स कि ये कितनी तेज़ी से ये प्लांट इस टाइम मानसून में ग्रो हो गया है। तो देखिए फ्री का शॉपिंग है या नहीं है, कितनी अच्छी तरीके से मैंने फ्री का शॉपिंग किया है। इस तरीके से आप भी बहुत सारे प्लांट इकट्ठा कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है ये ब्लीडिंग हार्ट है, काफ़ी कॉस्टली ये प्लांट हमें मिलता है, हंड्रेड रुपीज़ प्लस की ये प्लांट होती है। और मैंने छोटी सी कटिंग से इस प्लांट को टू वीक पहले ही ग्रो किया है और इनकी ग्रोथ आप देख सकते हैं कितनी अच्छे तरीके से ये प्लांट ग्रो हो गया है और इनके न्यू लीव्स भी निकल गए हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है बहुत ही सुंदर इनके कलरफुल लीव्स होते हैं जो हमारे गार्डन में फूलों की कमी कभी भी महसूस नहीं होने देती है।
और ये देखिए मैंने चार इंच की ब्रांच को ग्रो किया है और छोटे से डिस्पोजल में और इनके रूट्स आप खुद देख सकते हैं। ये नर्सरी से मैं छोटे छोटे से पीस मांग के लेके आई थी और इसी से मैंने ग्रो किया है और इनकी ग्रोथ आप देख सकते हैं। तो इस टाइम भी अगर आपको मिल जाए, इनकी जो रूट्स निकल जाते हैं वो तीसरे दिन या चौथे दिन में भी ये प्लांट बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो हो जाता है। नर्सरी में जो इनकी प्राइस होती है फ्रेंड्स थर्टी टू फोर्टी रुपीज़ का ये मिल जाता है। नेक्स्ट जो प्लांट है बहुत ही सुंदर ये प्लांट होता है, इंडोर आउटडोर हम दोनों साइड रख सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। ये सिंगोनिया होती है और इनके बहुत सारे कलर मैंने एक साथ ऐड किया है। तीन कलर की मैंने कटिंग से ग्रो किया है और ये प्लांट हमें नर्सरी में फोर्टी टू फिफ्टी रुपीज़ के मिलते हैं। कहीं पर ये फिफ्टी रुपीज़ के भी मिलते हैं कलर के अकॉर्डिंग और इनके वैरायटी के अकॉर्डिंग। इसे हम मैं हैंगिंग बास्केट में लगाऊंगी और कितनी अच्छी इनकी ग्रोथ है आप खुद देख सकते हैं। तो इनकी कटिंग लगाना बहुत ही इजी होता है इस टाइम। नेक्स्ट जो ये प्लांट अपने रिलेटिव के घर से ये प्लांट मुझे मिला है, उन्होंने ग्राउंड कवर के लिए ये प्लांट लगाया था, तो इसे ड्रॉप लिली टॉप कहते हैं। बहुत ही सुंदर तेज़ी से बढ़ने वाला ये प्लांट है और मैं इनके तीन पीस लेके आई थी और तीन से अनगिनत कब बन गया मुझे पता ही नहीं चला। तो इस तरीके से आप भी लेके आ सकते हैं और ये नर्सरी में कम से कम फोर्टी टू फिफ्टी रुपीज़ के मिल जाते हैं। और ये है फ्रेंड्स फाइकस। फाइकस के रूट्स पहले मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये बाहर की तरफ निकल गया और इनकी सॉफ्ट रूट्स भी आप देख सकते हैं, ये कितने अच्छी तरीके से ग्रो हो गया है। और इसे मैंने सैंड में ग्रो किया है, बिल्कुल भी मैंने सॉइल इसमें मिक्स नहीं किया है। और जो मैंने बोनसाई आपके साथ संडे अपडेट में शेयर किया था उन्हीं के ब्रांच को काट के मैंने ये डिस्पोजल में ग्रो किया है। तो कटिंग लगाने के लिए भी चीज़ का हम यूज़ कर सकते हैं। और ये है मनी प्लांट। फ्रेंड, मैं मनी प्लांट को पानी में ज़्यादातर ग्रो करती हूँ, मेरे पास सॉइल में नहीं था तो इस बार मैं सॉइल में ग्रो किया है मैंने। और मैंने तीन चार कटिंग ग्रो किया है और सारे कटिंग्स की ग्रोथ आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी इनकी न्यू लीव्स भी निकल गए हैं। और ये है गुड लक प्लांट, इनकी कटिंग मैंने आपके साथ शेयर भी किया था और इनकी ग्रोथ अभी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हो गई है। ये एक ऑर्नामेंटल प्लांट है, इंडोर आउटडोर दोनों साइड रख सकते हैं और ये नर्सरी में कम से कम हमें फिफ्टी रुपीज़ का मिलता है। तो देखिए फिफ्टी रुपीज़ का प्लांट भी फ्री में ही मैंने शॉपिंग किया है। और इनकी जो कटिंग वाली वीडियो आपने अगर नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनके लिंक सेंड कर दूंगी। और कुछ दिन पहले मैंने आ, पानी में ग्रो होने वाली प्लांट की भी अपडेट शेयर किया था, तो उसकी भी लिंक मैं शेयर कर दूंगी। और यहाँ पर बहुत सारी कटिंग मैंने ग्रो किया है और जब मैंने ये कटिंग लगाया था उसकी वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर किया था। ये बलसम एलेंट्रा है और ये मोगरा, ये देखिए मोगरा की ग्रोथ आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हो गई। ये टू वीक पहले की कटिंग है मेरी। और यहाँ ये लॉलीपॉप वाली प्लांट है और यहाँ गुड़हल है और ये हाइब्रिड कलर की है। गुड़हल की मैंने बहुत सारी कटिंग की है और सारे मेरे बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो हो गया है। और पानी वाली कटिंग भी बहुत ही अच्छी से ग्रो हुआ है, वो भी मैं शेयर करूँगी। और ये है फ्रेंड्स लेमन ग्रास, बहुत दिनों से मैं ढूंढ रही थी, किसी फ्रेंड के घर में मुझे मिला तो उन्होंने मुझे दो पीस दिया है और दो पीस मैंने इसी में लगा दिया और इनकी ग्रोथ आप देख सकते हैं, दो से तीन बन गया है ये। वन ही वीक हुआ था इसे मैं लेके आई थी और काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ है। और क्रोटन को मैंने इस बार अपने गार्डन में बहुत अच्छी तरीके से ग्रो किया है, सॉइल में भी और पानी में भी। पानी वाली वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, जिन्होंने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसकी लिंक सेंड कर दूँगी। और ये क्रोटन इनकी ग्रोथ भी आप देख सकते हैं। कम से कम क्रोटन हमें सिक्सटी टू नाइन्टी रुपीज़ के बीच में मिलता है। कोई कोई क्रोटन तो हमें वन हंड्रेड प्लस की भी मिलती है और इनकी ग्रोथ आप देख सकते हैं। रूट्स बाहर की तरफ निकले हुए हैं। ये देखिए पूरे तरीके से पता चल रहा है कि ये प्लांट कितने अच्छी तरीके से ग्रो हो गया है। तो क्रोटन बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो हो जाता है। इस टाइम आप अगर मिले आपको कोई भी पीस तो ज़रूर आप ग्रो कीजिए। और एक क्रोटन में दिखा देती हूँ, इसके रूट से भी आप देखिए बाहर की तरफ निकले हुए हैं और कितने अच्छी तरीके से ये प्लांट भी ग्रो हो गया। क्रोटन काफ़ी महंगा प्लांट होता है तो इसे फ्री में हम अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो फ्री की शॉपिंग है ही फ्रेंड मेरे लिए ये। नेक्स्ट जो प्लांट है ये एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है और इसे ग्रो करना बहुत ही इजी होता है। ये है गुड़हल, देखिए गुड़हल की रूट्स मैं आपको दिखा देती हूँ। और ये है देसी वाली वैरायटी है, इसमें दो पीस मैंने लगा रखा है, एक वाइट और एक है रेड कलर का। तो दो कॉम्बिनेशन इस बार मुझे एक साथ लगाना है। और गुड़हल के ऊपर मैंने काफ़ी सारे वीडियो शेयर कर रखा है फ्रेंड्स। मेरे गार्डन में जितने भी गुड़हल है सारे मैं कटिंग से ही ग्रो करती हूँ। गुड़हल को कभी भी मैं परचेज़ करके नहीं लाती हूँ, कहीं से भी मिले तो मैं एक छोटा पीस ज़रूर लगाती हूँ। और यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ गुड़हल की, देखिए कितने सारे कटिंग हैं, सारे मैंने डिस्पोजल में इनको ग्रो किया है और इनकी ग्रोथ आप देख सकते हैं। ऊपर की इनकी टॉप की न्यू ब्रांचेस भी आपको दिख रही होगी। और फ्रेंड ये कौन सी प्लांट है मुझे नहीं पता है, अगर आपको नाम पता है तो ज़रूर बताइए। ये नर्सरी से एक छोटा सा मुझे पीस मिल गया था बेबी प्लांट, तो वही लेके आई थी मैं। तो इसको ग्रो किया है और इनके रूट से भी बहुत ही अच्छी तरीके से निकल गया है और काफ़ी सुंदर सा एक ऑर्नामेंटल प्लांट है ये। और ये जो ऑर्नामेंटल प्लांट है फ्रेंड्स ये काफ़ी सुंदर दिखने में लगता है और शेड लविंग प्लांट है। तो सबसे पहले इनकी ग्रोथ आप देख सकते हैं रूट्स। और ये जो प्लांट है फ्रेंड्स हंड्रेड रुपीज़ का कम से कम मिलता है। ये पर्शियन शेड है और काफ़ी सुंदर इनकी लीव्स लगते हैं। ये सारे मैंने कटिंग से ही ग्रो किया है, तो इस बार मैंने इनके चार प्लांट तैयार किया है।
और इधर है ये पेंटास। पेंटास के दो कलर मैंने ग्रो किया है, जो दो कलर मेरे पास है वही मैंने ग्रो किया है और छोटे से डिस्पोजल में ग्रो किया है और इनके रूट्स आप खुद देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये प्लांट ग्रो हो गया। और नर्सरी में कम से कम ये फोर्टी टू फिफ्टी रुपीज़ के ये एक प्लांट मिलता है। नेक्स्ट जो प्लांट है ये बहुत ही सुंदर समर सीजन का एक हार्डी प्लांट कह सकते हैं फ्रेंड्स, ये है चांदनी। चांदनी के बहुत सारे प्लांट मेरे पास हैं। ये सिंगल पैटर्न का देसी वैरायटी मेरे पास नहीं था, तो ये देसी वैरायटी मुझे रोड साइड में मिला, तो इनके बहुत सारे पीसेस मैंने लगाए और सारे पीस इनके सक्सेस हो गए।
हम्म हम्म।
और रूट्स आप देख सकते हैं और इनकी ग्रोथ भी आप देख सकते हैं।
मा
तो ये कम से कम ये थर्टी टू फोर्टी रुपीज़ का मिल जाता है हमें नर्सरी में।
मादीनी।
ये देखिए दूसरा पीस है और इसके चार पीस मैंने ग्रो किया है इस बार ओनली कटिंग से। नेक्स्ट जो खूबसूरत सा एक इंडोर प्लांट है और ऑर्नामेंटल प्लांट है, ये सॉन्ग ऑफ इंडिया। काफ़ी महंगे प्राइस में ये प्लांट हमें नर्सरी में मिलता है। कम से कम ये एट्टी टू नाइन्टी रुपीज़ के मिलते हैं। और ये मैंने कटिंग से ही ग्रो किया अपने गार्डन के प्लांट से और इसके ऊपर मैंने वीडियो भी शेयर किया था आपके साथ और वाटर में भी इनको मैंने ग्रो किया है, उसका अपडेट भी मैंने आपके साथ शेयर किया है। और फ्रेंड ये है पान का प्लांट। पान मेरे पास था नहीं, मुझे बहुत ही दिनों से इनकी सर्च पे थी कि पान का प्लांट में लगाऊँ और ये नर्सरी से मैं छोटा सा पीस लेके आई थी।
ये
प्लांट नर्सरी में हमें कम से कम हंड्रेड रुपीज़ प्लस का ही मिलता है और जब मैं नर्सरी से लेके आई थी तो उन्होंने कहा था कि ये ग्रो नहीं होगा, तो आप देख सकते हैं कि ये प्लांट दो इंच का लेके आई थी और कम से कम अब ये पाँच इंच का हो गया है। तो फ्री की शॉपिंग हुई फ्रेंड्स, इतना महंगा प्लांट मैंने फ्री में ही ग्रो कर लिया है। और ये है ड्रेसिना की एक वैरायटी और काफ़ी सुंदर ये लगता है और इनकी लीव्स का कलर आप खुद देख सकते हैं। और इनकी कटिंग जब मैंने किया था तो आपके साथ वीडियो भी शेयर किया था और इनकी ग्रोथ अभी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हो गई है। और ये प्लांट कम से कम हमें नर्सरी में एट्टी टू नाइन्टी रुपीज़ का मिलता है और इनकी रूट्स आप देख सकते हैं बाहर की तरफ आ गया तो ये प्लांट कितने अच्छे तरीके से ग्रो हो गया है। तो मैं कम से कम ये इस प्लांट को मैंने आपके साथ कटिंग शेयर किया था, फिफ्टीन डेज़ ही हुए हैं, उससे ज़्यादा नहीं। तो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं शेयर कर दूंगी, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ है ये फ्रेंड स्नैक प्लांट जो मैंने संडे अपडेट में आपके साथ शेयर किया था कि रोड साइड मुझे मिला था, तो मैं इनकी दो तीन पीस लेके आई थी, काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ है। विंटर आने से पहले मैंने विंटर की भी कुछ शॉपिंग कर ली है फ्री में कटिंग से। तो ये है गुलदावदी की कटिंग, आप देख सकते हैं। इनकी बहुत सारे पीस मैंने ग्रो किया है, ये दो पीस मेरे सामने है, यही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इनमें रेड कलर का और वाइट कलर के फ्लावर आते हैं। ये प्लांट नर्सरी में हमें ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का मिलेगा। अभी अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे इनके नर्सरी में पौधा आना, तो उससे पहले ही मैंने तैयारी कर ली है विंटर की थोड़ी सी। नेक्स्ट जो प्लांट है इनमें फ्लावरिंग आना भी शुरू हो गया है, डिस्पोजल में ही मैंने लगाया है और विंटर में काफ़ी अच्छी इनकी फ्लावरिंग होती है।
और ये देखिए इनके रूट्स आप देख सकते हैं, ये चाइनीज़ बल्सम है फ्रेंड्स है और बहुत सारे कलर मैंने मिक्स लगा रखा है। ये सारे मैंने घर के प्लांट से ही ग्रो किया है और नर्सरी में ये प्लांट अपने सीज़न में अक्टूबर से हमें ये फोर्टी या फोर्टी फाइव रुपीज़ का मिलेगा। और ये है डेंथस, डेंथस में फ्लावरिंग आके सूख भी गया और इनकी रूट्स आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी ग्रोथ पे है। और ये भी नर्सरी में हमें ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का मिलेगा अक्टूबर से। और उससे पहले ही मैंने पौध को ग्रो कर लिया है। और ये है बिगोनिया। विंटर में ये प्लांट काफ़ी महंगे प्राइस में हमें नर्सरी में मिल जाता है। दो प्लांट मैंने ग्रो किया है, ये कम से कम एट्टी टू हंड्रेड रुपीज़ का मिलता है। और सारे मैंने नॉर्मल गार्डन सॉइल और थोड़े से सैंड का यूज़ करके इनको ग्रो किया है विंटर के फ्लावर प्लांट को। और बाकी सारे मैंने नॉर्मल गार्डन सॉइल में ग्रो किया है। तो टॉप की ब्रांच देखे होंगे फ्रेंड्स, ये चीज़ भी ज़रूर नोटिस कीजिएगा। मैं कोई भी प्लांट की कटिंग किया है सब टॉप से ही किया है। और ये है क्लांचो, क्लांचो काफ़ी महंगी प्राइस में हमें नर्सरी में मिल जाता है। इसमें ऑरेंज और रेड कलर के दो प्लांटे हैं। और ये है मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड के मैंने बहुत सारे अनगिनत प्लांट तैयार किया है। ये थोड़े से हमें फिफ्टीन टू ट्वेंटी रुपीज़ में हमें नर्सरी में मिल जाता है। तो इस टाइम भी अगर आपको कोई भी पुराना प्लांट मिल रहा है तो उनकी ऊपर की ब्रांच को काट के आप फ्री में प्लांट तैयार कर सकते हैं। और ये है ट्रायंगल हार्ट। ट्रायंगल हार्ट को भी मैंने कटिंग से ही ग्रो किया है। तो इतने सारे प्लांट है फ्रेंड्स, मैंने सारे फ्री में ही शॉपिंग किया है, तो आप भी ऐसे ही कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मेरे चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्कार, bye, happy gardening, take care friends.